तो सबसे पहला नंबर प्रश्न कह रहा है कि यदि एपी का प्रथम पद ए तथा पदांतर डी, पदांतर कहने का मतलब होता है सार्वंतर डी हो, तो एनवा पद निम्नलिखित में से कौन सा होगा, और यह 2017 में पूछा गया है और आपको यहाँ पे ऑप्शन भी दिया गया है। वैसे तो आप इसका उत्तर याद करके रखे होंगे सूत्र के रूप में कि a plus n minus one into D होता है, लेकिन a plus n minus one into D कैसे होता है इसके बारे में आपको हम बताते हैं और यह जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। देखिए, आप सभी जानते हैं कि ए पी का पहला पद ए होता है और जब यह ए होता है तो हम लोग इसे लिख सकते हैं a plus one minus one into D. कैसे लिख सकते हैं, ध्यान से देखिए। यहाँ पे बताया गया आपको कि a plus one minus one into D. तो यहाँ देखिए, जब इसे आप सॉल्व कीजिएगा तो ए प्लस आ वन में से वन जाएगा तो कितना हो जाएगा जीरो, और इसमें डी, तो डी में जब जीरो से गुणा किया जाएगा तो क्या आ जाएगा जीरो, और ए में जब जीरो को जोड़िएगा तो क्या आ जाएगा ए। तो ए को हमने किस रूप को लिख दिया, इस रूप में ला दिया a plus n minus one into D, यानी कि वनवा पद की बात करते हैं। तो अगर इसी तरह अगर हम लोग टूवा पद की बात करते हैं, यानी कि ए पी का दूसरा पद, तो ए प्लस डी होता है। ए प्लस डी को हम लोग लिख सकते हैं a plus two minus one into D, क्योंकि दो में से एक घट जाएगा तो क्या हो जाएगा, केवल डी हो जाएगा, तो डी हो जाएगा तो ए प्लस डी हो गया। इसी प्रकार से अगर ए पी की एनवें पद की बात की जा रही है तो a plus n minus one into D होगा। अब आपको समझ में आया होगा कि यह कैसे जो है वह a plus n minus one into D हो रहा है, तो इसलिए इसका बिल्कुल सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी नंबर होगा। ठीक है, तो अब अगला नंबर प्रश्न कह रहा है कि ए पी दो कामा सात कामा बारह डॉट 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 का दसवां पद क्या होगा। काफ़ी आसान है, कैसे निकाला जाता है आपको पहले भी हमने बताया है, तो अगर आपको पता है, याद है तो जल्दी से आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए, और नहीं आता है तो ध्यान से समझिए कि इसे कैसे बनाया जाता है। आपको बता दें कि जो पहला वाला क्वेश्चन आपने देखा, जिस सूत्र का प्रयोग किया गया उसी सूत्र से ये भी बनेगा a plus n minus one into D से, लेकिन ये सूत्र से बनेगा तो इस सूत्र में ए का मान, एन का मान और डी का मान पता आपको होनी चाहिए। तो ए का मान कौन होता है, एन का मान कौन होता है और डी का मान कौन होता है, पहले ध्यान से समझिए। देखिए, समानांतर श्रेणी में जो सबसे पहले होता है प्रथम पद, वही आपका ए का मान होता है, तो ए बराबर हो जाएगा दो, क्योंकि इसमें सबसे पहले क्या है, दो है। और उसके बाद आपको डी की मान निकालनी होती है, तो डी देखिए दूसरा पद में से यदि पहला पद को घटा देते हैं तो हमारा डी का मान आ जाता है। जैसे यहाँ पे सात जो है वो दूसरा पद है और पहला पद दो है, तो सात में से अगर हम लोग दो को घटा देंगे तो पहला पद डी निकल जाएगा, तो यानी कि सात में से दो को घटाएंगे तो पाँच आ जाएगा, जो हम लोग का क्या होगा, डी का मान होगा। और जो पद निकालना होता है, जिस पद का मान बताना होता है, वो हम लोग का एनवा पद होता है, यानी कि एन होता है। तो यहाँ पे निकालना है दसवां पद, तो एन बराबर हो जाएगा दस। अब हम लोग क्या करेंगे, जो छोटा सा हमने फार्मूला आपको बताया, हम लोग पढ़े कि a plus n minus one into d, इसी फार्मूला से हम लोग बना देंगे इसको। ए बराबर क्या चीज़ आपको निकाले, दो, तो टू प्लस एन के जगह दस माइनस वन तो माइनस वन, डी के जगह कितना निकल के आया पाँच। अब इसको हम लोग सॉल्व कर देंगे, दो प्लस तो दो प्लस और दस में से एक घट जाएगा तो नौ, और नौ में पाँच से गुणा करेंगे तो कब हो जाएगा तो पैंतालीस। अब आ गया दो प्लस पैंतालीस, और दो प्लस पैंतालीस कब हो गया, अब सैंतालीस को हो गया, क्योंकि दो गो और पैंतालीस को कब होता है, सैंतालीस को होता है, तो सैंतालीस इसका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। तो आपने इसको भी समझा कि कैसे बनता है। इसी तरह अगर दूसरा प्रश्न आएगा कोई भी बनाने के लिए, कितना भी पद निकालने के लिए, तो आप बना दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो इस तरह का वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि जब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तब तक आपको वीडियो नहीं मिल पाएगी और इस तरह से तैयारी नहीं हो पाएगी। तो जल्दी से कर लीजिए। चलिए अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है कि एपी दस कमा सात कमा चार डॉट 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 का तीसवा पद क्या होगा, कैसे निकाला जाएगा आप तो बता सकते हैं आप ना। चलिए तो फटाफट देखिए, सबसे पहले इसमें किस चीज़ की ज़रूरत होगी, ए की। तो ए का वैल्यू कौन होगा जो सबसे पहले होगा, यानी ए बराबर हो जाएगा दस। डी का वैल्यू कौन होगा, डी का वैल्यू वही होगा जो दूसरा पद में से पहला पद को घटा देंगे, तो दूसरा पद है सात, और सात में से पहला पद को घटाएंगे यानी कि दस, तो बच जाएगा क्या चीज़, माइनस का तीन। और एन का मान यहाँ पे क्या चीज़ है, तीस, तो लिख दिया तीस। अब क्या करेंगे, a plus n minus one into d से निकाल देंगे हम लोग, तो a plus n minus one into d, तो ए की वैल्यू हम लोग निकाला क्या चीज़, दस, तो दस लिख देंगे प्लस एन, एन की जगह कितना है तीस, तो तीस लिख दिया, माइनस वन इंटू डी का वैल्यू कितना है, तो डी का वैल्यू अभी आपने निकाला माइनस का तीन। अब इसे सॉल्व कीजिए, जब इसे आप सॉल्व कीजिएगा तो दस का दस हो जाएगा, प्लस का प्लस हो जाएगा, और तीस में से वन को घटाएंगे तो क्या बचेगा उनतीस, और उनतीस में माइनस तीन से गुणा करना है, तो जब आप उनतीस में माइनस तीन से गुणा कीजिएगा तो ये आ जाएगा माइनस माइनस सतासी, तो आपका हो जाएगा टेन माइनस सतासी, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, आप दस प्लस में है और सतासी माइनस में है तो क्या आ जाएगा माइनस का सतहत्तर। तो माइनस का सतहत्तर कहाँ पे है, तो ऑप्शन सी नंबर में है, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए समझते जाइए कैसे बन रहा है, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। चलिए अगला प्रश्न देखिए। तो अब अगला नंबर प्रश्न कह रहा है कि ए पी माइनस तीन कमा माइनस वन बटे टू कमा दो का ग्यारहवां पद क्या होगा। यह भी प्रश्न वही है, लेकिन क्या है, इसका क्वेश्चन चेंज है। तो कैसे बनेगा ध्यान से देखिए। देखिए हम लोग एपी पढ़ रहे हैं तो एपी का जितना महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो सभी हम लोग पढ़ेंगे, है ना, इसलिए इस प्रकार का क्वेश्चन आ रहा है और यही सभी प्रश्न पूछा जाता है। और देखिए सभी जो है वो अलग-अलग है, कहीं माइनस वाला आ गया, कहीं बट्टे वाला आ गया, तो कैसे सॉल्व करके आप बनाइएगा इसे जानना काफ़ी ज़रूरी है ना। जब चैप्टर वाइज आप पढ़ रहे हैं तो चैप्टर वाइज बढ़िया से पढ़िए ताकि दिक्कत ना हो। तो इसमें भी आपको किस चीज़ का ज़रूरत होगा, ए का। बनाइए फटाफट सॉल्व कीजिए ए का, तो इसमें ए का होगा माइनस का तीन होगा और उसके बाद से आपको निकालना होगा इसमें डी, तो डी बराबर क्या होता है A two minus A one, यानी कि दूसरे पद में से पहला पद, यानी कि माइनस वन बटे टू में से घटाएंगे किसको, माइनस तीन को, तो माइनस तीन को हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, घटा देंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे, घटाव बनाएंगे हम लोग भिन्न का, तो भिन्न का देखिए यहाँ पे घटाव को बनाया गया है, तो जब बनाइएगा तो इसका एलसीएम क्या होगा, टू आएगा, और टू जब आएगा तो क्या बचेगा, टू से टू जो है वह कट जाएगा, यानी बचेगा वन, और वन में माइनस वन से गुणा करेंगे तो होगा माइनस वन, और यहाँ पे बच जाएगा क्या चीज़, अब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो लिख दिया हमने प्लस, और यहाँ पे दो से जब इसको करेंगे नीचे वाले जो इसका एक बचेगा हम लोग का, इसके नीचे कुछ नहीं है तो एक है, तो एक बच से हम लोग जब करेंगे इसको डिवाइड तो दो बचेगा, दो में ऊपर गुणा करेंगे तीन से तो क्या हो जाएगा छः। अब घटाव कैसे बनाया जाता है भिन्न का, ये तो आपको पता है। तो यहाँ पे हो गया माइनस वन प्लस सिक्स बटे टू, और यहाँ पे जब माइनस वन है और यहाँ पे प्लस सिक्स है तो जब इसे हम लोग क्या करेंगे, अब ऐड करेंगे तो हो जाएगा पाँच बट्टे की टू, यानी कि पाँच बट्टा दो आ गया। और एन का वैल्यू क्या है, तो हम लोग का ग्यारह दिया गया है एन बराबर। तो हम लोग अब हम लोग का क्या हो गया, निकल गया। यही जो है कई ऐसे बच्चे हैं जिनसे सॉल्व नहीं हो पाता है तो दिक्कत होता है। यहाँ पे कुछ करना नहीं है, भिन्न का घटाव कर देना है, जिससे डी का मान निकल जाएगा, एन का मान तो दिया ही है और ए का मान सबसे पहला वाला तो होगा ही। चलिए अब आगे क्या करेंगे, इसको हम लोग a plus n minus one into D से इसे हम लोग सॉल्व कर देंगे। तो आइए सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए a plus n minus one into D, तो ए का वैल्यू है माइनस का तीन, अब प्लस है तो प्लस एन माइनस वन, तो एन का वैल्यू क्या था ग्यारह, तो ग्यारह माइनस वन तो लिख दिया इंटू डी, डी का मान क्या निकला था तो पाँच बट्टे टू, तो रख दिया हमने क्या चीज़ पाँच बट्टे टू। अब यहाँ से ध्यान से देखिए कैसे इसे सॉल्व करेंगे। यहाँ का माइनस तीन है तो माइनस तीन का माइनस तीन यहाँ पे रख दिया हमने, और यह ग्यारह में से जब वन चला जाएगा कितना बचेगा, दस। तो दस जब हो गया तो ऊपर वाला ऊपर में गुणा होता है, क्योंकि गुणा वाला में पता है आपको भिन्न वाला में, तो दस बटे वन है। मान लीजिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, दस बटे वन हम लोग लिख सकते हैं, नीचे कुछ नहीं है तो, और गुने पाँच बटे टू है, तो ऊपर वाले में ऊपर से गुणा करेंगे तो दस में पाँच से गुणा करेंगे तो पचास, और एक में दो से करेंगे तो दो, यानी कि हम लोग का क्या हो गया पचास बटे दो। तो हम लोग का ये माइनस तीन तो पहले से था तो लिख दिए माइनस तीन, अब प्लस तो प्लस, अब पचास बटे दो हो गया। अब इसे हम लोग सॉल्व करेंगे, तो इसे जब हम लोग सॉल्व करेंगे यानी कि अब हम लोग क्या करेंगे, भिन्न का जोड़ कर देंगे। तो पहले आसानी से इसे हम कटा लेते हैं, तो है पचास बटे की टू, तो कटाएंगे तो हो जाएगा पच्चीस। अब तो यह आसानी से हो गया क्या चीज़, माइनस तीन और प्लस पच्चीस, तो माइनस तीन और प्लस पच्चीस बराबर कितना निकल के आ जाएगा बाईस, क्योंकि माइनस ये तीन में है तो माइनस तीन तो ख़त्म हो जाएगा, तो पच्चीस में से माइनस तीन को हटा देंगे तो को बचेगा बाईस को, इसीलिए इसका उत्तर जो कि क्या हो जाएगा बाईस हो जाएगा। तो बाईस आपका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। ठीक है, कैसे बना आपको समझ में आया। ऐसा ही प्रश्न आपके परीक्षा में पूछा जाएगा, इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा, ध्यान देंगे कैसे बन रहा है समझते जाइए। देखिए तो अब अगला नंबर प्रश्न है कि किसी एपी का एनवा पद फाइव एन माइनस थ्री है। अब देखिए अगले वाले प्रश्न में हम लोग क्या कर रहे थे कि एनवा पद निकाल रहे थे, यानी कि जो भी पद हमको निकालना होगा वो पद निकाल रहे थे, लेकिन यह पहले से पद दे दिया गया है, यानी कि एनवा पद दे दिया गया है और पूछ रहा है कि दूसरा पद इसमें से क्या होगा। तो देखिए कैसे निकाला जाता है। आप सभी जानते हैं कि एनवा पद कहने का मतलब हो गया या तो हम ए एन कह सकते हैं या तो हम लोग टी एन कह सकते हैं, बात वही है, ए एन या टी एन, यानी कि टी एन बराबर दिया गया है कितना, फाइव एन माइनस थ्री, या ए एन बराबर दिया गया है फाइव माइनस थ्री, ये पहले से दिया है एनवा पद, और इसमें पूछ रहा है कि दूसरा पद क्या होगा, यानी कि एन का वैल्यू हम लोग दो रखेंगे क्योंकि दूसरा पद पूछ रहा है। तो देखिए कैसे बनेगा, यहाँ पे टी टू हो जाएगा यानी कि ए टू हो जाएगा, तो जहाँ पे भी एन है वहाँ हम लोग दो रख देंगे बस। तो क्या करेंगे, पाँच गुने दो, क्योंकि पाँच एन है तो पाँच गुने दो और माइनस तीन, तो पाँच में दो गुणा करेंगे तो हो जाएगा दस, और दस में से माइनस तीन को घटा देंगे तो आ जाएगा सात, और बन गया यही उसका हो जाएगा सही उत्तर ऑप्शन सी। इतना ही आसान है, लेकिन क्या होता है कई ऐसे बच्चे हैं जो सोच में पड़ जाते हैं कि कैसे बनेगा, एनवा पद फाइव एन माइनस थ्री दिया गया है तो दूसरा पद कैसे बनेगा। तो आपको समझ में आ गया ना कैसे बनेगा। इसी तरह यहाँ पे कोई भी पद पूछ देता, तीसरा चौथा पांचवा दसवां बारहवां, कोई भी पद पूछ देता तो आप तो चुटकियों बना देंगे। तो बढ़िया से जब समझे रहिएगा तब तो बनेगा। देखिए गणित पढ़ रहे हैं ना तो आप शांत जगह बैठ करके बढ़िया से पढ़िए, एक बार में नहीं हो पाता है तो दो बार वीडियो देख लीजिए। अगर आप एक ही चैप्टर को बढ़िया से पढ़ लेते हैं और उसी चैप्टर से आपका प्रश्न बन जाता है बढ़िया से, तो आपके लिए तो बहुत अच्छी बात है, आप ईमानदारी से बनाए हैं। देखिए परीक्षा में अगर किसी का नंबर कम भी आता है लेकिन वह ईमानदारी से अगर बनाया होता है ना तो दुख नहीं होता है, क्योंकि वो मेहनत किया हुआ रहता है। और चीट करके आप टॉपर भी बन जाइएगा ना तो बड़ी बात नहीं होता है। वह अंदर जो है लोगों के प्रति तो रहेगा कि हाँ वो बहुत बढ़िया नंबर लाया है, लेकिन अंदर ही अंदर वो क्या कर रहा होगा, अपने आप को खोस रहा होता है, मतलब अपने आप को बहुत दोषी ठहरा रहा होता है कि हमने ये क्या किया है, टॉपर होने के बावजूद भी। लेकिन जो बच्चा का नंबर कम भी आता है लेकिन अपने मन से बनाया होता है ना, उनके अंदर बड़ा उत्साह होता है, बड़ा खुशी होती है कि हमने अपना दम पे किया है, जितना लेकर आए हैं ना अपने दम पे लेके आए हैं। तो गणित है तो गणित थोड़ी सी कठिन होती है, लेकिन इसको अगर हम लोग आसानी से पढ़ना शुरू कर देते हैं, जैसे कि आपको हम बता रहे हैं, और शांत जगह बैठ करके आप देख रहे हैं और ज़्यादा दोस्तों में शेयर करके, आ, दोस्तों से जैसे कि होता है ना मीटिंग में, जैसे कि बातचीत करके जब इसे बनाइएगा ना तो बड़ा ही मज़ा आएगा पढ़ने में। इसलिए हम लोग कहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सभी बच्चों को लाभ हो जाए, सभी बच्चे बढ़िया से पढ़ ले, सबका नंबर बढ़िया आ जाए, इसलिए हम लोग कहते हैं। तो जल्दी से शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो सब कैसा लगता है, क्योंकि जब कमेंट करते हैं ना तो हम लोग को पता चलता है कि आपको कैसा ये लग रहा है, जिससे हम लोग इसी तरह मेहनत करते रहें। और सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो वीडियो नहीं मिल पाएगा, तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और ऐप को डाउनलोड कर लें, मेरा खुद का ऐप है, उसमें आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी, इसको हम वहाँ पे अपलोड कर दिए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है ऐप को, या आप प्ले स्टोर पे जा कर के mantu sir भी लिखिएगा ना तो भी आपको ऐप मिल जाएगी। मेरा नाम है मंटू, तो mantu sir लिखिएगा तो भी मिल जाएगी, या चैनल का नाम है लिखिएगा प्ले स्टोर पे, प्ले स्टोर पे सर्च कीजिएगा तो मिल जाएगी, ठीक है। फिलहाल बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की, ध्यान से समझिए। प्रश्न कह रहा है कि ए पी नौ कामा बारह कामा पंद्रह कामा अठारह डैश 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 यानी कि डॉट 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 का एनवा पद क्या होगा। अब इसमें भी एनवा पद पूछ रहा है, तो एनवा पद क्या होगा यहाँ पे ध्यान दीजिए। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे पता होनी चाहिए ए का वैल्यू, यानी ए का मान, तो ए जो सबसे पहले होता है आपको बताया तो हो जाएगा नौ। अब तो कहिएगा सर अब तो हम लोग जो बहुत जल्दी जल्दी बना देंगे, हाँ बहुत बढ़िया बात है। डी का वैल्यू क्या होगा, दूसरा पद में से पहला पद यानी कि बारह में से क्या हो जाएगा, नौ को घटा देंगे यानी कि हो जाएगा क्या चीज़ तीन। अब पूछ रहा है एनवा पद यानी कि टी एन या ए एन, तो आप भी मान रख दीजिए, तो A plus N minus one into D आपका होता है, यही ना होता है टी एन या ए एन बराबर, या ऊपर से ही आप पढ़ते आ रहे हैं A plus N minus one into D. और क्यों होता है ऐसा अभी आपको हमने बताया पहला नंबर प्रश्न में, तो देखे होंगे तो समझ में आ गया होगा। तो इसमें अब हम लोग क्या करेंगे, वैल्यू रख देंगे, तो वैल्यू रखिए, तो देखिए A plus N minus one into D, तो ए का वैल्यू हम लोग को पता है कितना, तो नौ प्लस एन, एन का वैल्यू पता नहीं है क्योंकि एनवा पद ही निकालना है। अगर दसवां पद निकालना होता था तो हम लोग दस, दस रखते थे। ऐसे ही हम लोग को अगर तीसरा पद निकालना होता था तो तीन रखते थे। तो यहाँ पे तो एनवा पद ही निकालना है, यानी कि एन ही रहने देंगे। तो एन यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, रहने देंगे। अब माइनस वन है तो माइनस वन रख करके इसको बंद कर देंगे कोष्टक से। डी का वैल्यू, तो डी का वैल्यू अभी हमने निकाला क्या चीज़, तीन, तो रख दें यहाँ पे तीन। अब इसे आगे सॉल्व कर लेते हैं, नाइन का नाइन और एन में अब थ्री से गुणा करेंगे क्योंकि जो बाहर रहता है वो सबसे गुणा होता है, तो क्या हो जाएगा थ्री एन और माइनस वन में थ्री से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस का थ्री। अब देखिए यह प्लस का नाइन है और माइनस का थ्री है तो क्या हो जाएगा, ये घट जाएगा, तो क्या हो जाएगा अब अब हम लोग का हो जाएगा थ्री एन प्लस सिक्स, अच्छा है सिक्स प्लस थ्री एन, बात वही है। तो देखिए ऑप्शन में यही दे रहा है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अब अगला नंबर प्रश्न है कि ए पी दो कामा डॉट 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 बीस कामा उनतीस डॉट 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 का लुप्त पद क्या होगा, यानी कि यहाँ से जो पद गायब हो गया है वही पद आपको बतानी है। तो यहाँ देखिए पहले ध्यान से कि यहाँ पे पद कौन गायब हुआ है, तो दूसरा पद गायब हुआ है, यानी कि ए टू गायब हुआ है। कहीं कहीं टी टू लिखता है, तो कोई आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ए टू या टी टू बात वही होता है, एक ही होता है, दूसरा पद ही होगा। तो दूसरा पद कैसे निकलेगा ध्यान दीजिए। आप सभी जानते हैं कि डी वन का जो वैल्यू होता है वही डी टू का वैल्यू होता है, यानी कि डी वन का मान जितना आएगा वही डी, डी टू का मान आना चाहिए। यानी कि कह सकते हैं आप कि A two minus A one बराबर A three minus A two होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, दूसरा पद में से अगर पहला पद को घटाते हैं तो जितना मान आता है उतना ही मान आना चाहिए, तीसरा पद में से दूसरा पद को घटाते हैं तो ही सार्वंतर में वह होता है। अगर ऐसा नहीं होगा तो वह सार्वंतर में नहीं होगा। ये सभी जानते हैं कि डी वन बराबर डी टू होता है, यानी कि A two minus A one बराबर होता है A three minus A two. तो ध्यान से देखिए यहाँ पे ए टू जो है अब यहाँ पे नहीं दिया गया है तो हम लोग ए टू का ए टू ही लिख लेते हैं, माइनस तो माइनस ए वन का मान, तो ए वन का मान या टी वन का मान क्या दिया गया है दो, जो सबसे पहले होता है, तो दो बराबर ए थ्री का मान क्या है बीस minus A two, A two का मान निकालना ही है तो इसे हम लोग ए टू का ए टू लिख देते हैं। अब देखिए इसको हम पक्षांतरित करेंगे, यह ए टू है और ये वाला माइनस ए टू है, इसको हम लोग भेजते हैं इस तरफ, तो ए टू और ए टू कितना हो जाएगा टू ए टू बराबर, और इस वाले टू को जो माइनस टू है इसको हम भेज देते हैं उस तरफ, तो ये हो जाएगा क्या चीज़ बीस और प्लस दो हो जाएगा, क्योंकि माइनस में है तो प्लस में चला जाएगा, तो बीस और दो को कब हो जाएगा बाईस गो, यानी कि टू ए टू बराबर हो जाएगा कितना, बाईस गो। तो ए टू बराबर क्या उतना हो जाएगा, बाईस बट्टे की टू, यानी कि कितना आप कटाएंगे तो ग्यारह, यानी कि ए टू बराबर ग्यारह या टी टू बराबर ग्यारह, बात वही है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। समझ में आ रहा है? हाँ, अच्छे से समझ में, अ, समझिए। चलिए तो अब अगला नंबर प्रश्न है कि किसी एपी का एनवा पद फोर माइनस सेवन एन है तो सार्वंतर का मान क्या होगा। देखिए ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है, लेकिन समझने की ज़रूरत है, ध्यान से समझिएगा तो ही जाकर के यह समझ में आएगा। ध्यान से देखिए, यहाँ पे ए एन का जो वैल्यू है यानी कि टी एन, वही आप ए एन कह सकते हैं या आप टी एन कह सकते हैं, उसका वैल्यू देखिए कितना दिया गया है, फोर माइनस सेवन एन दिया गया है। तो इसके पहले वाला हम लोग मान निकालेंगे, यानी कि टी एन माइनस वन का वैल्यू निकालेंगे। तो टी एन माइनस वन का जब हम लोग वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पे हम लोग का जो है क्या हो जाएगा, four minus seven N minus अब वन हो जाएगा। जहाँ एन था वहाँ पे हमने क्या रख दिया, एन माइनस वन। इसके पहले वाला पद हमने निकाल रहा है, क्योंकि जब पहला वाला पद हम लोग निकालेंगे तो जो ये पहले बात, जो पहले ये पद पद दिया गया है तो इसमें से अगर जो हम लोग इसके पहले वाला पद निकालेंगे तो उसको घटाएंगे तो हम लोग का मान आ जाएगा। ध्यान से एक बार और सुनिए कि जो हम लोग मान दिया गया है ना, जो हम लोग का मान दिया गया है उसके पहले वाला एक मान निकालेंगे और वह जो मान आएगा तो उसको इसमें से घटा देंगे। तो जब घटाएंगे तो हम लोग का क्या होगा, वैल्यू आ जाएगा। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए हम लोग का मान क्या दिया गया है, यानी कि टी एन, यानी कि ए एन कहिए या टी एन कहिए, बात वही है, कई बार आपको समझा रहा है वही होता है। तो इसके पहले वाला पद यानी कि एन माइनस वन यानी कि टी एन माइनस वन हो जाएगा। तो यहाँ पे जब एन था तो हमने क्या किया, एन के जगह माइनस वन रखा है, तो फोर माइनस सेवन और एन माइनस अब वन हो जाएगा। तो एन माइनस जब वन यहाँ पे हो गया है तो इसे अब हम लोग सॉल्व करेंगे। तो फोर का फोर हो गया, माइनस का माइनस हो गया, और सात में एन से गुणा करेंगे तो सात एन हो जाएगा, यानी कि सेवन एन, और माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। ध्यान से समझते जाइए। और माइनस सेवन जो है और यहाँ पे माइनस वन जो था यानी कि माइनस माइनस प्लस हो गया, तो सात में वन सब गुणा करेंगे तो सात हो जाएगा, यानी कि हो क्या गया अब four minus seven n plus seven. तो यहाँ पे देखिए यह भी चार जो है प्लस में है और यह सात जो है प्लस में है, तो जुट जाएगा तो ग्यारह हो जाएगा, तो ग्यारह और माइनस सेवन तो हो जाएगा क्या चीज़, ग्यारह माइनस सेवन, यानी कि इसके पहले वाला पद यानी कि टी एन माइनस वन वाला पद निकल गया। तो अब हम लोग डी को आसानी से निकाल सकते हैं, टी एन में से टी एन माइनस वन पद को घटा देंगे तो टी एन का वैल्यू कितना है, फोर माइनस सेवन एन है, तो फोर माइनस सेवन एन रख लिया और घटाएंगे किसको, तो हम लोग टी एन माइनस वन वाले पद को, तो वह कितना निकला है, ग्यारह माइनस सेवन एन। तो इसको अब इसको आगे हम सॉल्व करेंगे इसको लिखने के बाद से। तो देखिए फोर है तो फोर को फोर लिखेंगे, यहाँ देखिए गलती से फोर को फाइव लिख दिया है, यहाँ पे फोर होगा और उसके बाद से माइनस तो माइनस, सेवन एन तो सेवन एन, है ना, उसके बाद से माइनस ग्यारह हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस सेवन हो जाएगा। अब ध्यान से देखिए, यह प्लस सेवन में है और यह माइनस सेवन में तक कट जाएगा, और यहाँ पे प्लस जो है फोर है और माइनस का ग्यारह है, तो क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा माइनस का, क्योंकि सात चार ग्यारह होता है तो माइनस का सात आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। यहाँ गलती से पाँच लिख दिया है, चार होगा, ऊपर वाला चार होगा। समझ में आया कैसे बनाइए? हाँ, तो इस प्रकार से ये किस क्या हो जाएगा उत्तर, ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा माइनस सात। अगले नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अब अगला नंबर प्रश्न है कि यदि एपी का पहला पद आठ, एनवा पद तैंतीस तथा एन पदों का योगफल 123 है तो एन का वैल्यू क्या होगा, यानी कि एन का मान क्या होगा। देखिए कैसे बनेगा। यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे दिया गया है एन पदों का योगफल, यानी कि एस एन, एस एन आपको दिया गया है। तो एस एन बराबर आप सभी क्या जानते हैं, एक छोटा सा फॉर्मूला आप जानते होंगे कि एन बटे two into A plus L, आप यह फॉर्मूला जानते होंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे बारी बारी से मान रख देंगे। तो यहाँ पे देखिए एन बटे two into A plus L, तो एस एन का वैल्यू हम लोग को दिया है 123, यानी कि एस एन बराबर 123 तो लिख दिया हमने 123, और एन बटे टू तो एन बटे टू को एन बटे टू ही लिखेंगे क्योंकि एनवा पद हम लोग का मान निकालना ही है। और यहाँ पे ए, तो ए का वैल्यू क्या दिया गया है, प्रथम पद पहला पद आठ, तो हो गया आठ। उसके बाद से तैंतीस हम लोग यहाँ से लिख देंगे क्योंकि एनवा पद यहाँ पे दिया गया है, यानी कि ए एल, यहाँ पे एल, एल का वैल्यू कितना दिया गया है, एनवा पद, एनवा पद किस, कितना दिया गया है, तैंतीस दिया गया है, तो इसे हम लोग लिख देंगे। उसके बाद से इसे अब हम सॉल्व करेंगे, तो यहाँ से ध्यान से देखिए, यहाँ जब इसे हम सॉल्व करेंगे यानी कि एन का जो वैल्यू निकालेंगे तो यह एक सौ तेईस गुने दो हो जाएगा, ये तिर्यक गुना हो जाएगा। और इसको जब जोड़ेंगे आठ और तैंतीस को तो इकतालीस हो जाएगा, जो कि क्या कहाँ चला जाएगा, नीचे चला जाएगा, ठीक है। अब चलिए, अब जब इसे हम सॉल्व करेंगे, जब इसे हम लोग कटाएंगे, इसको गुना करके, तो आएगा हम लोग का मान सिक्स, यानी कि यही जो है हम लोग का क्या हो जाएगा, वैल्यू आ जाएगा। इसे कटा करके देख लीजिए, एक सौ तेईस गुने दो बटे इकतालीस, तो ये मान क्या आ जाएगा आपका, ऑप्शन ए हो जाएगा एन का वैल्यू। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। और यह सभी प्रश्न बता दें आपको कि सब्जेक्टिव में भी आता है, तो सब्जेक्टिव में इतना ही प्रोसेस होता है, लेकिन आपको क्या करना होता है, यह सब्जेक्टिव की तरह ही हम आपको बता रहे हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि आपको ऐसे बता दें ताकि दिक्कत हो आपको। समझिए, समझ करके बनाइएगा तो बढ़िया रहेगा, क्योंकि सब्जेक्टिव में भी आएगा तो बना दीजिएगा। सब्जेक्टिव में आपको क्या करना होता है वो समझ लीजिए, आपको सब चीज़ का मान लिखना होता है, मतलब स्टेप होता है ना कि एस एन बराबर ये दिया गया है, ए एन बराबर ये दिया गया है, ए एल बराबर ये दिया गया है। देखिए एक चीज़ यहाँ समझिए, एल जो दिया गया है ना, वह एल को हम लोग ए एन भी कहते हैं, एल को ए एन भी कहते हैं या टी एन भी कहते हैं, तो यही ए एन बराबर एल दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं अगला प्रश्न की। तो अगला प्रश्न हम सभी का कि यदि ए पी का एनवा पद फोर एन माइनस फाइव हो तो प्रथम पच्चीस पदों का योगफल क्या होगा। अभी इस पे हमने एक क्वेश्चन अभी आपको बताया था। तो देखिए यहाँ पे कह रहा है कि पच्चीस पदों का योगफल, तो सबसे पहले तो हम लोग को पच्चीसवां पद निकालना होगा। तो पच्चीसवां पद निकालने के लिए क्या किया जाएगा, यहाँ पे जहाँ पे भी एन है वहाँ पे हम लोग मान रखेंगे पच्चीस, तो हम लोग का पच्चीसवां पद निकल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे टी पच्चीस बराबर क्या हो जाएगा, चार गुने एन के जगह क्या रखेंगे पच्चीस माइनस पाँच, तो चार में पच्चीस से गुणा करेंगे तो हो जाएगा सौ, और सौ में माइनस पाँच को घटाएंगे तो हो जाएगा क्या चीज़ पंचानवे। ये आपको बताए थे ना, फोर एन माइनस फाइव दिया गया हो तो कोई भी पद निकालना होगा तो बस उतना मान रख देते हैं एन की जगह। तो यहाँ पे पच्चीस पद निकालना है तो पच्चीस में क्या पच्चीस वहाँ पर निकालना है तो पच्चीस रख देंगे एन की जगह, तो पाँच में चार में पच्चीस से गुणा करेंगे तो सौ और सौ में से पाँच को घटा देंगे तो हो जाएगा पंचानवे। अब पंचानवे तो निकला, लेकिन यह पंचानवे हम लोग का पच्चीसवां पद नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है कि इसका योगफल क्या होगा, यानी कि यह पूछ रहा है एस एन। तो एस एन बराबर होता है एन बटे two into A plus L आ चाहे ए एन, बात वही है, एल आ चाहे ए एन वही बात है, यही पूछ रहा है। तो एन बटे टू, तो एन बटे टू यानी कि एन का मान हमने क्या निकाला यहाँ पे पच्चीस दिया गया है, तो पच्चीस बटे टू इंटू ए, ए का वैल्यू जो है वह ए का वैल्यू यहाँ पे निकालेंगे, तो ए का वैल्यू यानी कि सबसे प्रथम पद, तो प्रथम पद के लिए हम लोग यहाँ पे एन की जगह वन रख के निकाल लेते हैं। यहाँ पे देखिए आपको नहीं समझाएं आप समझा देते हैं, एन का आपको जरूरत पड़ गया यहाँ पे ए का, तो एक निकालने के लिए यहाँ पे वन रखेंगे तब तो आएगा ना, तो एन की जगह तो फोर गुने वन माइनस फाइव यानी कि फोर माइनस फाइव यानी कि माइनस का वन, यानी कि प्रथम पद क्या है माइनस का वन है। चलिए तो माइनस का वन यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे रख देंगे, आप प्लस क्या करा एल, एल या ए एन, ए एन का वैल्यू हमने अभी निकाला यानी कि पच्चीसवां पद, तो हो जाएगा आपको पंचानवे। अब इसे सॉल्व करेंगे, पच्चीस बटे टू इंटू पंचानवे या माइनस वन क्या हो जाएगा चौरानवे, तो पच्चीस बटे टू और गुने चौरानवे, तो जब इसे हम लोग कटा करके जब इसे सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा ग्यारह सौ पचहत्तर। इसे आप कटा करके गुना कर लीजिए, आ जाएगा ग्यारह सौ पचहत्तर, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हम सभी का है कि यदि एपी का सार्वंतर पाँच हो तो टी एट यानी कि अठारहवां पद माइनस टी थर्टीन यानी कि तेरहवां पद का मान क्या होगा, यानी कि अठारहवां पद माइनस तेरहवां पद का मान क्या होगा। तो कैसे निकलेगा ध्यान से देखिए। यहाँ पे कह रहा है कि टी एटीन, तो टी एटीन यानी कि ए प्लस अठारह माइनस वन इंटू डी होगा, क्योंकि उसी समय से आप पढ़ रहे हैं कि कोई भी पद निकालना हो तो A plus N minus one into D से निकालते हैं। तो अठारहवां पद के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे अठारह रख कर सॉल्व करेंगे और ए का वैल्यू आप लोग क्या करेंगे, यहाँ से आपको निकालना है तो ए का ये ही रहने देंगे, उसी प्रकार यह किया गया था। अठारहवां पद के लिए लिख दिया गया क्या चीज़, ए प्लस अठारह माइनस वन इंटू डी और माइनस तो माइनस तेरहवां पद के लिए फिर लिख दिया गया ए प्लस तेरह माइनस वन इंटू डी। चलिए अब इसे आगे सॉल्व किया गया है, ए का ए प्लस तो प्लस और अठारह में से वन गया सत्रह और सत्रह में डी से गुणा कर देगा तो हो गया सत्रह डी, और माइनस तो माइनस। फिर यहाँ पे देखिए क्या किया गया है, यहाँ पे बारह तेरह में से वन घट जाएगा तो हो जाएगा बारह, और बारह में डी से गुणा जो हो जाएगा माइनस का बारह डी, और ए को माइनस हमने तो पहले लिख ही लिया है। अब सॉल्व करेंगे, यह देखिए ए प्लस में है और यह ए माइनस में है तो कट जाएगा, ए खत्म। और यहाँ देखिए अब बच गया यहाँ पे सत्रह डी और माइनस बारह डी, तो सत्रह डी में से बारह डी को घट जाएगा तो को बच जाएगा पाँच डी। पाँच डी जब बच गया तो यहाँ पे यानी कि डी का वैल्यू पाँच दिया गया है, तो पाँच में अब पाँच से हम लोग गुणा करने के फाइव डी बचा ना, तो फाइव डी जब हम लोग का बचा तो डी का वैल्यू तो हम लोग को पहले से दिया गया है सार्वंतर, तो पाँच में अब डी से गुणा कर देंगे, यानी कि पाँच में पाँच से गुणा कर देंगे, डी का वैल्यू पाँच है तो हो जाएगा क्या चीज़ पच्चीस, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा पच्चीस आ जाएगा। निकल गया ना, इसका अंतर कैसे निकाला जाता है समझे, एक बार देख भी लीजिए। चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो है वह प्रश्न कह रहा है कि अनुक्रम ए एन बराबर दिया गया है टू एन प्लस थ्री के प्रथम चार पद है, मतलब कि ए एन बराबर टू एन प्लस थ्री के प्रथम चार पद निकालना है। तो चार पद निकालना है तो कैसे निकलेगा, काफ़ी आसान है। जहाँ जहाँ एन है वहाँ वहाँ आप रखते चले जाइए लगातार एक एक संख्या, यानी कि एक बार वन रखिए, एक बार टू लिखिए, एक बार थ्री लिखिए, एक बार फोर लिख दीजिए, लगातार तीन गो पद निकालना है। तो पहला जो आपका जो है इसमें रखिएगा ए वन का मान, तो यानी कि टू गुने पहला वन रखिए प्लस थ्री, तो ये हो गया क्या चीज़ टू गुने वन यानी कि टू और प्लस थ्री, तो हो गया कितना फाइव, कितना निकल गया फाइव, यानी कि ए वन का वैल्यू निकल गया फाइव। अब देखिए फाइव कहाँ है सबसे पहले, तो यहाँ है। उसके बाद से कह रहा है कि ए टू, तो अब टू रखिए, क्योंकि अगला चार पद निकालना है तो चार पद निकालना है तो एक एक करके निकालना पड़ेगा। टू लिखिए, तो दो में दो से गुणा करेंगे चार, और चार गो तीन गो गो सात, तो देखिए ऑप्शन बी में ही है। और तीसरा पद निकालिए तो दो में तीन से गुणा कीजिए, क्योंकि तीसरा पद यानी कि एन की जगह तीन रखेंगे, तो दो में तीन से गुणा करेंगे तो तीन दूनी छः और छः तीन नौ, तो देखिए ऑप्शन बी में ही है। तो जब ऑप्शन बी में है, आप चौथा पद निकालिए यानी कि इसके अगला पद फिर एक बार, तो दो में आप चार रखेंगे एन की जगह, तो तीन गुने दो गुने चार यानी कि चार दूनी आठ और आठ तीन कितना हो जाएगा ग्यारह, तो हो जाएगा ऑप्शन बी। इस प्रकार ये क्या हो जाएगा ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। समझ रहे हैं।
चलिए आगे बात करें। देखिए इतने ही क्वेश्चन बताने में हमको ज़्यादा समय लग गया, लेकिन अब पढ़ बहुत मज़ेदार तरीके से रह रहा है, मज़ा ज़रूर आ रहा होगा। कैसा लग रहा है वीडियो आप हमें ज़रूर नीचे कमेंट करके बताइए। काफ़ी मेहनत किया जा रहा है, है ना, बहुत ज़्यादा मेहनत किया जा रहा है आपके लिए, और हम चाहते हैं कि जिस तरह हम मेहनत कर रहे हैं उससे ज़्यादा मेहनत आप करें, क्योंकि आपकी परीक्षा है और आपको परीक्षा देना है। हमसे जितना होता है मेहनत करते हैं। हम चाहते हैं कि आप लोग इतना अच्छे से पढ़ें ताकि Bihar Board में आप अपना नाम रोशन करें। नहीं पढ़े हैं अभी तक तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए अभी तक लाइक नहीं की है लाइक कर दीजिए जल्दी से ताकि मेरा मनोबल बढ़े, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिएगा जिससे कि वीडियो मिले, नहीं तो बाद में फिर आपको पछताना पड़ेगा, तो ऐसा ना हो। चलिए आगे बात कर रहे हैं तेरह नंबर प्रश्न कि एक से सौ तक की प्रकृत संख्याओं का योगफल ज्ञात करने के लिए केवल दस वर्ष की अवस्था में किस प्रसिद्ध गणितज्ञ को गणितज्ञ को दिया गया था? किसको दिया गया था? तो वह दिया गया था गॉस को, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। याद करके रखिएगा, उसे दिया गया, किसको दिया गया था? गॉस को दिया गया था, यानी कि ऑप्शन बी। अगले नंबर हम प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न क्या रहा है कि ए पी चार कमा दस कमा सोलह कमा बाईस कमा अट्ठाईस डॉट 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 का सार्वंतर क्या होगा? काफ़ी आसान है और यह 2017 में भी पूछा गया है। कैसे निकाला जाए सार्वंतर? दूसरा पद में से पहला पद, क्योंकि उसी समय से हम बता रहे हैं, तो दस दूसरा पद है और पहला पद चार है, तो दस में से चार गया, कितना बच गया? छः। तो देखिए छः कहाँ है, तो ऑप्शन बी नंबर है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है कि एपी के प्रथम दो पद तथा सार्वंतर तीन हो, प्रथम पद दो, एपी के प्रथम पद दो तथा सार्वंतर तीन हो तो एपी के तीन पद होंगे। अब देखिए काफ़ी आसान है, देखिए कैसे निकाला जाता है। अगर पहला पद दे दिया गया, सार्वंतर दे दिया गया तो, तो काफ़ी आसान हो गया, कुछ करना ही नहीं है, क्योंकि पहला पद यानी कि तीन पद पूछ रहा था, पहला पद तो दो ही हो जाएगा, प्रथम पद तो दिया ही है। दूसरा पद ज्ञात करने के लिए क्या किया जाता है, दूसरा पद ज्ञात करने के लिए आपको इसको जोड़ दिया जाता है डी में, यानी कि दो गो और तीन गो का हो गया पाँच गो, तो दो कमा पाँच। अब फिर इसमें सार्वंतर जोड़ दीजिए, पाँच में तीन गो तो हो जाएगा आठ, तो कितना हो गया दो कमा पाँच कमा आठ, यानी कि दो कमा पाँच कमा आठ कहाँ है, ऑप्शन बी में है। ध्यान से समझिए, कुछ किया नहीं जाता है। जो प्रथम पद अगर आपको दिया गया होगा ना और डी, तो जितना भी पद निकालना होगा उसमें आपको जोड़ते जाना है। जैसे कि दो में पहले तीन जोड़ना है तो हो जाएगा पाँच, फिर अब पाँच में तीन जोड़ेंगे तो हो जाएगा आठ, इसी तरह आगे निकलना होगा तो आठ में अब तीन जोड़ेंगे तो हो जाएगा ग्यारह। इसी तरह जितना पद निकालना होगा डी का वैल्यू जोड़ते जाइए और निकलते चला जाएगा। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि यदि एपी का पहला पद ए, पदांतर डी और अंतिम पद ए एल हो, तो अंत में एनवा पद क्या होगा, एनवा पद जो होगा अब अंत में क्या होगा, इसे भी जो है आप आसानी तरीके से याद किए होंगे कि L minus one into D होता है। क्या होता है, L minus one into D होता है, यानी कि ऑप्शन जो है सी नंबर आप याद किए होंगे, L minus one into D होता है। लेकिन कैसे होता है इसे समझ लीजिए। देखिए आप सभी जानते हैं कि एपी का प्रथम पद ए दिया गया है तो ए लिख दिए, और दूसरा पद निकालना होगा तो उसमें डी जोड़ देंगे यानी कि ए प्लस डी, फिर तीसरा पद निकालना होगा तो ए प्लस टू डी। इसी तरह करेंगे हम लोग क्या चीज़ इसमें आगे, तो L minus two two D comma L minus D L dot dot dot, मतलब ए पी में ये होगा, ये इस तरह का रहेगा तभी जो होगा क्या होगा ए पी में होगा। तो अंत से पहला पद जो है, अंत से पहला पद एल बराबर क्या होगा, L minus one minus one into D. पहला वाला क्वेश्चन को याद कीजिए, पहला पद ज्ञात करने के लिए क्या किया जाता है, यानी कि ए एन जो आपको बताए थे ना, ए एन बराबर या टी एन बराबर क्या किया जाता है, जो ए एन दिया गया रहता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, उसका पहला पद ज्ञात करने के लिए वन को घटा करके फिर वन से क्या करते हैं, उसमें इंटू डी से हम लोग क्या करते हैं, गुणा करते हैं। पहला वाला क्वेश्चन समझाऊंगा तो दिक्कत नहीं हो रहा होगा। उसी तरह से इसमें हम लोग इसमें इस तरह से किए हैं कि एल माइनस डी, तो एल माइनस यहाँ पे two minus one into D हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दूसरा पद है, पहले से दूसरा पद, ध्यान से समझिए। पहला वाला क्वेश्चन समझाऊंगा तो दिक्कत नहीं हो रहा होगा, जो लोग नहीं समझेंगे उन्हीं को दिक्कत हो रहा हो रहा होगा, ठीक है। और अंत में एनवा पद की बात की जाती है तो देखिए पहला पद निकाला गया सबसे पहला तो एक रखा गया, दूसरा पद निकाला गया तो दो रखा गया, और यहाँ पे एनवा पद रखा जाएगा तो एन रखा जाएगा ना, तो इसी प्रकार क्या हो जाएगा, L minus N minus one into D हो गया ना। पहला वाला क्वेश्चन देखिए और फिर इस क्वेश्चन को थोड़ी सी ध्यान से समझिए, क्योंकि जब तक नहीं समझिएगा तब तक यह नहीं बन पाएगा। वैसे आपको यह बनाने के लिए कभी नहीं आएगा, ऐसे तो ये तो प्लस पोजीशन है आपको कि हम बता रहे हैं, ये तो आपका फार्मूला ही है और फार्मूला ही याद करके रखिए, ज़्यादा कुछ दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। नहीं समझ में आ रहा तो बस फार्मूला याद कर लीजिए, क्योंकि कभी नहीं आएगा ये बनाने के लिए। यह टीचर अगर आपको बनना होगा तब जानना जरूरी है, क्योंकि जब टीचर बनेंगे तो ये समझाना जरूरी होता है कहाँ से आता है, मतलब ये समझिए कि सिद्ध किया जा रहा है फार्मूला, फार्मूला को प्रूव्ड किया जा रहा है, सिद्ध किया जा रहा है। तो टीचर बनना होगा तो ये पढ़ना जरूरी होगा, नहीं टीचर बनना है कोई दिक्कत नहीं है, केवल परीक्षा पास करना है तो यह बना लीजिए, या कोई क्वेश्चन बनाना हो तो ये बस यह फार्मूला याद कर लीजिए, बस हो गया। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कि ए पी माइनस ग्यारह कमा माइनस आठ कमा माइनस पाँच डॉट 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 उनचास का अंत से चौथा पद क्या होगा। अंत से चौथा पद, वही चीज़ समझा रहे थे, अंत से चौथा पद। तो अंत से चौथा पद यानी कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा, यही फॉर्मूला लगेगा। तो ध्यान से देखिए, जब भी क्वेश्चन कभी पूछे कि अंत से चौथा पद, अंत से चौथा पद, तब ई वाला फॉर्मूला लगाइएगा, L minus N minus one into D वाला, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला लगेगा। और जब पूछेगा केवल अंतिम पद, चाहे दसवां पद चाहे ग्यारहवां पद, तो A plus N minus one into D वाला फार्मूला जो शुरू से पढ़ते आ रहे हैं उसी क्वेश्चन से, है ना, तो ये वाला फार्मूला लगेगा। और जब आपसे पूछा जाएगा कि अंत से चौथा पद, तो ये वाला फार्मूला याद कर लीजिए कि L minus N minus one into D. तो सबसे पहले आपको ए का वैल्यू निकालना होगा, तो ए का वैल्यू जो सबसे पहले रहता है यानी कि ए बराबर माइनस ग्यारह दिया गया है। डी का वैल्यू क्या होता है, दूसरा पद में से पहला पद घटाएंगे यानी कि माइनस आठ में से माइनस ग्यारह को घटाएंगे, माइनस आठ में से माइनस ग्यारह को घटाएंगे तो माइनस आठ का माइनस आठ और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि अब हो गया ग्यारह, तो ग्यारह प्लस में हो गया तो माइनस आठ ग्यारह में यानी हो जाएगा क्या चीज़ तीन, तो ये आपका डी का मान आ गया तीन और एल का मान जो है आपका उनचास दिया गया है, यानी कि अंतिम पद, अंतिम में उनचास है ना है, तो क्या दिया गया है उनचास। और इसमें पूछ रहा है एन का वैल्यू जो है चौथा, कौन सा पद, चौथा पद, तो एन बराबर चौथा दिया गया है। अब यह पूछ रहा है अंत से चौथा पद निकालने के लिए, तो इसमें फॉर्मूला कौन लगेगा, L minus N minus one into D. तो एल की जगह उनचास है तो उनचास रख देंगे, माइनस है तो माइनस रख देंगे, एन की जगह चौथा कह रहा है तो एन की जगह चौथा का चौथा रख देंगे, माइनस वन है तो माइनस वन लगा देंगे, और डी के वैल्यू तीन निकाले हैं तो तीन लिख देंगे। अब इसे सॉल्व कर देंगे आसानी से, तो उनचास का उनचास ही और माइनस का माइनस ही लिख दिया यहाँ पे, और चार में से वन को घटा देंगे तो बचेगा तीन, और तीन में से तीन को गुणा कर देंगे बच जाएगा नौ, तो यानी कि उनचास माइनस नौ यानी कि चालीस, तो उनचास माइनस नौ यानी कि चालीस, यानी कि ऑप्शन बी नंबर क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बताते जाइए, जिनको समझ में आ गया होगा सॉल्व करके बताते जाइए। अगला प्रश्न है कि यदि एपी का प्रथम पद ए तथा पदांतर डी हो तो एन पदों का योगफल क्या होगा। और देखिए ये पूरा वीडियो अगर आप देख लेंगे ना तो समझिए कि एपी कंप्लीट हो गया आपका। एपी एकदम नहीं पढ़े होंगे तो भी समझ में अब आ गया होगा। एपी का बहुत सारा क्वेश्चन आप बना दीजिएगा, कोई दिक्कतें नहीं होगा। जो एपी का है यानी कि समानांतर श्रेणी वाला जो चैप्टर है ना, ये पूरा वीडियो देखेगा तो सारे चीज़ भी बता दिए है इसमें, हम इतना अच्छे से बताए हैं कि कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए तो क्वेश्चन क्या है, यह भी आपका फॉर्मूला ही है कि यदि एपी का प्रथम पद ए हो और पदांतर यानी कि सार्वंतर, पदांतर का मतलब होता है सार्वंतर, डी हो तो एन पदों का योगफल यानी तो एस एन बराबर होता है एन बटे two into two A plus N minus one into D, और एक एस एन बराबर होता है एन बटे two into A plus L, जो कि आपको ऊपर हमने बताते आया है, या ए एन भी लिख सकते हैं एल की जगह, आपको बताया कि एल या ए एन बात वही होता है। तो यहाँ पे देखिए एल लिख दीजिए, ए प्लस एल, कहीं पे ए ऑप्शन दे देगा, नहीं तो कहीं पे ए वाला ऑप्शन देगा। देखिए कौन ऑप्शन दिया गया है, तो ऑप्शन आपका पहले वाला दिया गया है, यानी कि ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा, एन बटे two into two A plus N minus one into D वाला फार्मूला दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। और इसके बदले क्या लिख देता है, एल लिख देता है केवल टोटल के बदले, तो भी एक फार्मूला होता है, ठीक है। चलिए, तो कैसे होता है सारी चीज़ें तो हमने बता दिया है, डाउट नहीं होगा। उसी चीज़ को देखिए यहाँ पे दर्शाया गया है कैसे होता है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है और यह काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और यह परीक्षा में पूछा जाता है सब्जेक्टिव टाइप में भी। ध्यान से देखिए, क्वेश्चन कह रहा है कि आठ के प्रथम पंद्रह गुणजों का योग क्या होगा, यानी कि एस एन ही पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, एस एन। तो एस एन का फॉर्मूला अभी आपने जाना कि क्या होता है, तो देखिए ध्यान से। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि माना कि एस बराबर एट प्लस सोलह प्लस यानी कि आठ प्लस सोलह प्लस चौबीस प्लस डॉट डॉट एक सौ बीस। क्यों ऐसा माने हम लोग, क्योंकि कह रहा है कि आठ के प्रथम पंद्रह गुणजों का योग, तो आठ के प्रथम गुण, गुणज का मतलब होता है गुना, यानी कि उसका दुगुना मतलब कि अगला वाला, तो आठ दूनी सोलह, सोलह तीन चौबीस, ऐसे ही करते करते पंद्रह में जब गुणा कीजिएगा आठ से तो हो जाएगा एक सौ बीस। अब इसका आपको निकालना है क्या चीज़, योग। जब इसका आप योग निकालेगा यानी कि अब ये किस रूप में हो गया, ये तो एपी के रूप में हो गया, तो जब एपी के रूप में हो गया तो अब एस एन निकालना, तो एस एन बराबर क्या होता है, एन बटे two into A L, A plus L या ए एन बटे two into two A plus N minus one into D. अभी आपने जो फार्मूला देखा तो यहाँ पे कि कौन वाले से फार्मूला से बनाया गया है, एन बटे two into A plus L वाले से। तो एन बटे टू के जगह यानी कि एन का जो वैल्यू है वह पंद्रह है, क्योंकि पंद्रह गुणजों का पूछ रहा है योग, तो एन बटे टू यानी कि पंद्रह बटे टू इंटू तो इंटू ए का वैल्यू, तो ए का वैल्यू हम लोग का आठ होगा। ए पी में देखते हैं सबसे पहले जो रहता है, उसके बाद से यहाँ पे एल, तो एल का वैल्यू यानी कि अंतिम पद, तो अंतिम पद है एक सौ बीस, तो रख दिया एक सौ बीस। अब देखिए पंद्रह बटे टू तो पंद्रह बटे टू और आठ और एक सौ बीस को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस, और एक सौ अट्ठाईस को जब हम लोग यहाँ पे लिख लिए तो पंद्रह बटे टू से इसको कटा करके जब इसको गुना करेंगे तो हो जाएगा नौ सौ साठ, यानी कि नौ सौ साठ जो होगा इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी नंबर सही हो जाएगा। समझ रहे हैं कैसे बन रहा है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि किसी अनुक्रम का एनवा पद इस प्रकार है कि ए एन बराबर वन माइनस वन का power N minus one dot N Q, तो अनुक्रम का नौवां पद क्या होगा। ध्यान से समझिए क्या कह रहा है। किसी अनुक्रम का एनवा पद इस प्रकार से हो, कौन से प्रकार से, इस प्रकार से हो कि ए एन बराबर माइनस वन का power N minus one into N का पावर क्यू यानी कि एन क्यू, तो अनुक्रम का एनवा पद क्या, ए, नौवां पद क्या होगा। ध्यान से समझिए, यहाँ पे क्या दिया गया है, A N value, A N का वैल्यू यहाँ पे दिया गया है, तो हमने इसको लिख लिया। यहाँ पे कह रहा है कि नौवां पद यानी कि एन की जगह नौ, तो जहाँ जहाँ एन है वहाँ वहाँ नौ रखेंगे, तो ए एन यानी कि ए अब नाइन हो जाएगा, एन की जगह नौ लिख दिए, माइनस है तो माइनस रख दिए, वन है तो वन रख दिए, फिर एन है तो एन की जगह नाइन रख दिए, माइनस वन रख दिए, फिर इसके यहाँ पे इंटू एन क्यूब है तो एन की जगह नाइन रखेंगे, उसका क्यूब करेंगे। अब उसके बाद से इसे हम सॉल्व करेंगे। तो ध्यान से देखिए, नौ में से एक गो घट जाएगा तो कब गो बचेगा, आठ गो। जब आठ गो बच गया तो माइनस वन को जब आठ पर गुणा करेंगे हम लोग, किसको, अब माइनस वन का पावर आठ हो गया ना, तो माइनस वन का पावर आठ का मतलब हो गया कि माइनस वन को आठ पर गुणा करेंगे। तो जब माइनस वन को आठ पर गुणा करेंगे तो वह प्लस में वन आएगा, तो लिख दिया हमने क्या चीज़, प्लस में वन। उसके बाद से नौ का पावर अब क्यू है, क्योंकि एन की जगह नौ रखे थे, तो नौ का पावर क्यू यानी कि नौ का पावर क्यू करेंगे, यानी कि नौ को तीन बार गुणा करेंगे तो आएगा सात सौ उनतीस, और सात सौ उनतीस में वन से गुणा करेंगे तो आएगा सात सौ उनतीस, यानी कि आपका आंसर हो गया सात सौ उनतीस। तो घबराने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन सी नंबर क्या हो जाएगा, बिल्कुल आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, इसलिए हम वीडियो को यहीं पे रोकते हैं। आगे फिर इस क्वेश्चन को हम अगले वाले वीडियो में या किसी मॉडल सेट में या कहीं पे भी आपको ऐड कर देंगे। ऐसा नहीं कि क्वेश्चन हम छोड़ेंगे, सारे क्वेश्चन बताएंगे। वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे बताइए, ऐसा वीडियो चाहिए तो हमें बताइए, और लाइक करके प्लीज़ दोस्तों में शेयर कीजिए। अभी तक ऐप नहीं डाउनलोड किए प्लीज़ ऐप डाउनलोड कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कीजिए, तो ही आपको वीडियो मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को वीडियो देखने के लिए। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जितना भी वीडियो नहीं देखें सारे वीडियो एक ही करके देखिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में सबका लिंक दिया गया है।